आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्यूटर मेमोरी का ही एक इंपॉर्टेंट पार्ट बताने वाला हूँ, जिसे आप कहते हो CACHE MEMORY, ठीक है। तो मैंने पिछली वाली वीडियो में आपको बहुत सारे मेमोरी के बारे में बताया है। मैंने आपको रोम के बारे में बता दिया, रैम के बारे में मैंने आपको बताया, और जो हमारा कुछ मिसलेनियस मेमोरी है, जैसे आपका हो गया CACHE MEMORY हो गया, फ्लैश मेमोरी हो गया, वर्चुअल मेमोरी हो गया, आखिर ये मेमोरी क्या होती है मैं आपको आज पूरे डिटेल में बताऊंगा, ठीक है। तो वीडियो के साथ आप अंत तक बने रहिएगा, तभी आपको ये CACHE MEMORY समझ में आएगी, ठीक है। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो आप चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और अगर आप ऐसे एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं जहां पर कंप्यूटर एक मेजर कंपोनेंट होता है, वहां पे आप मेरे वीडियोस को देख के जाइए, सो that आपको एक आइडिया मिल जाए और आप अच्छे तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व भी कर पाओ, अगर एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन देगा, ठीक है। आज के टाइम में आपसे कोई रैम और रोम का फुल फॉर्म नहीं पूछता है, आपसे कोई अच्छा क्वेश्चन नहीं पूछेगा एग्जामिनेशन, जो एग्जामिनेशन कंडक्ट करवा रही है जो भी एजेंसी, चाहे वो टीसीएस हो चाहे कोई भी हो, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो देखो, CACHE MEMORY ना एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मेमोरी होती है। आखिर ये मेमोरी कैसे होती, क्या होती है, मैं आपको बताता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप यूट्यूब चलाते हो, ठीक है, फॉर एग्जांपल अगर आपने कोई चैनल सर्च कर रखा है, जैसे आपने study IQ Education channel search कर लिया, ठीक है, अपने सर्च वाले लिस्ट में, और आप आज से 10 दिन के बाद अगर उस चैनल को फिर से अगर सर्च करना चाहोगे ना, तो जैसे आप स्टडी ही लिखोगे ना, आपको रिकमेंडेशन यूट्यूब जो है वो देना स्टार्ट कर देगा। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप सरकारी रिजल्ट ओपन करते हो, तो जैसे ही आप आपने 10-15 दिन पहले वो सरकारी रिजल्ट ऑलरेडी ओपन कर रखा है, ठीक है, आप आज अगर फिर से करना चाहोगे, आप सरकारी ही लिखोगे, आपको रिकमेंडेशन सरकारी रिजल्ट का आना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये क्या है, आपका डेटा मोबाइल ऑलरेडी अपने एक मेमोरी में उसको स्टोर करके रखा है, ठीक है, जिसे आप कहते हो हिस्ट्री, और हिस्ट्री ही एक तरीके का क्या होता है, आपका CACHE MEMORY होती है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है ना, आपकी वो मेन मेमोरी में वो नहीं जाता है, क्योंकि आप उस चैनल के रेगुलर यूज़र हैं, उस चीज़ के जो भी कीवर्ड आप सर्च करना चाह रहे हो उसके आप रेगुलर यूज़र हैं, तो आपको जो भी यूट्यूब कोई भी प्लेटफॉर्म पे अगर आप सर्च करते हो ना, तो वो आपको रिकमेंडेशन देना स्टार्ट कर देगा। तो यही रिकमेंडेशन कहाँ से आती है, वो आपकी CACHE MEMORY से आती है। तो वो वहाँ पर वो डेटा स्टोर हो जाता है, और सेम कंप्यूटर के अंदर भी ऐसा ही होता है, ठीक है।
चाहे आप एम एस वर्ड, चाहे आप माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में कहीं पे भी आप कुछ सर्च करते हो, आपने वो पंद्रह दिन बीस दिन पहले सर्च कर रखा है, आज आपने वो बंद कर दिया, तो फिर भी आप अगर सर्च करना चाहोगे ना तो जो आपने सर्च किया है वो ऑटोमेटिकली आपको दिखना स्टार्ट हो जाएगा। तो यही एक कॉन्सेप्ट होता है जिसे आप कहते हो क्या, CACHE MEMORY. तो मैंने यहाँ पे आप लिख के रखा है, आपको जो पसंद है उसको अपने पास ये रख लेता है, ठीक है। एग्जाम्पल, आपने पहले study I Q education search कर रखा है तो वो आपको वो, आ, शो करना स्टार्ट कर देगा। दोबारा जैसे ही आप टाइप ही करोगे ना तो आपको दिखना स्टार्ट हो जाएगा। मैंने यहाँ पे सब कुछ लिख रखा है, ठीक है। Once the data is stored in the cache, it can be used in the future by accessing the cached copy rather than recomputing the original data. आपके जो कैश्ड में ना, CACHE MEMORY में जो डेटा ऑलरेडी स्टोर कर रखा है, वो सिस्टम क्या करेगा, उसी डेटा को पहले शो करना स्टार्ट कर देगा, ना कि वो मेन मेमोरी में जाएगा, ठीक है। तो यही एक छोटा सा कॉन्सेप्ट होता है किसका, CACHE MEMORY का, ठीक है। तो आप इसको लिखो, एक दो लाइन और बचे हैं, मैं आपको वो लिखवा दूंगा तो आपका ये CACHE MEMORY ख़त्म हो जाएगा। तो मैं आपको उसके बाद फ्लैश मेमोरी बताऊंगा। फ्लैश मेमोरी और वर्चुअल मेमोरी, ये दोनों भी इंपॉर्टेंट है काफ़ी, ये मिसलेनियस टाइप की मेमोरी होते हैं, ठीक है। आप इसको लिखो, बस दो से दो मिनट और लगेगा, आपका ये फ्लैश मेमोरी ख़त्म हो जाएगा। सबसे पहले आप इसको नोट डाउन कर लो, ठीक है। मैं साइड हट जाता हूँ। तो आइए अब हम लोग थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन और इससे ले लेते हैं, ठीक है। देखो यहाँ पे मैंने क्या लिखा है ना, जो आपके बुक में जो लैंग्वेज लिखे होते हैं ना, मैंने उसको भी यहाँ पे शामिल कर लिया है, सो that आपका एक भी कुछ ना छूटे, सारा पॉइंट आपको क्लियर हो जाए अच्छे तरीके से और आप समझ भी पाओ। तो देखो, when the processor needs to read from or write to a location in main memory, it first check whether a copy of data is in the cache. इतना ज्ञान लिखा हो, मैं आपको समझाता हूँ। मान कर चलो मैंने आपको जो बताया था सेम रिपीटेशन यहाँ भी है कि अगर मान कर चलो अगर कंप्यूटर कोई डेटा आपसे चाहता है या फिर आप कुछ सर्च करते हो, तो वो मेन मेमोरी से जाने से पहले वो क्या करता है ना, CACHE MEMORY में चेक करता है। अगर उसको वहाँ डेटा वो मिल जाएगा, जाता है। मान कर चलो आपको कहीं जाना है, ठीक है, जैसे आपको मान कर चलो यहाँ से आप, आ, आप जहाँ पर बैठे हो वहाँ से आपको दस किलोमीटर लोकेशन पे जाना है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे सब्जी मिल रही है, ठीक है। अगर मान कर चलो कुछ ऐसा हो जाए आपके घर के बाहर ही आपको सब्जी मिल जाए, तो आप क्या करोगे? वो दस किलोमीटर जाना चाहोगे? ऑब्वियसली नहीं जाना चाहोगे। अब जो जाना चाहता है तो उसके लिए मैं कुछ नहीं कह सकता, जो अच्छे इंसान होंगे वो तो बोलेंगे नहीं भाई मैं तो नहीं जाऊंगा, मैं तो जस्ट मेरे घर के बाहर ही है, मैं वहीं से जाके ले आऊँगा। तो सेम कंडीशन ये भी होता है। तो वो सबसे पहले चेक करता है कि आपके वो CACHE MEMORY में ऑलरेडी वो प्रेजेंट डेटा है तो उसको वो डेटा शो कर देगा, अगर नहीं प्रेजेंट होगा तब वो मेन मेमोरी में जाएगा। जो मेन मेमोरी है मैंने आपको ऑलरेडी इसके बारे में अच्छे तरीके से बता दिया है, ठीक है। तो यही यहाँ पे कहानी लिखा गया है, when the processor needs to read from और write to a location in main memory, it first check whether a copy of data is in the cache. क्या वो डेटा कैश के अंदर प्रेजेंट है या फिर नहीं प्रेजेंट है। अगर वो प्रेजेंट होगा तो वो डायरेक्टली वहीं से उसको डेटा को निकाल लेगा, अगर वहां पर प्रेजेंट नहीं होगा, if not, then उसके बाद वो मेन मेमोरी में जाएगा। यही ये कहानी का मतलब लिखा है। देखो, if so the processor immediately reads from और writes from the cache which is much faster than reading from और writing to a main memory. भाई बगल में ही अगर आपको कुछ मिल जा रहा है तो वो तो भाई काफ़ी फास्टली होगा ना, बहुत स्पीड में आप, आपने वो काम कर लिया, आपने जाके अपने मा-, अपने रोड से आपने सब्जी ले आया, तो वही यहाँ पे किया गया है। तो ये जो प्रोसेस होता है ना वो काफ़ी फास्टली होता है, काफ़ी स्मूथ होता है, एकदम कम्बरसम नहीं होता है, वो काफ़ी फास्ट होता है वो। तो यही था आपका CACHE MEMORY. अगर आपको अब भी समझ में नहीं आया तो आप क्या करना, अभी से एक बार वीडियो को फिर से देखना, आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। मैंने बहुत सारे एग्जाम्पल से आपको अच्छे तरीके से बताया है, ठीक है। मैंने इस टॉपिक को बहुत अच्छे अच्छे एग्जाम्पल से एम्बेलिश किया है, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो समझ में आती है तो आप मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करना एकदम ना भूलें, क्योंकि मैं ऐसे ही आपके जो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो कंप्यूटर है, मैं चाहता हूँ इसका फियर एकदम आपके लिए ख़त्म कर देना, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।